hello friend, जय माता दी। कैसे हैं आप सब? आज इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं, अगर दसवें दिन भी अखंड ज्योत शांत ना हो तो फिर क्या हमें चौकी हटानी चाहिए या फिर नहीं। तो फ्रेंड्स, इसी टॉपिक पे मैं आज इस वीडियो में आपके साथ बातें करने वाली हूँ, आपको बताने वाली हूँ कि अखंड ज्योत का क्या करें दसवीं वाले दिन। तो फ्रेंड्स देखिए, सबसे पहली बात तो बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो अखंड ज्योत जलाते हैं, लेकिन कुछ लोग हम में से ऐसे होते हैं जो अखंड ज्योत नहीं जलाते, सुबह शाम का दिया बाती करते हैं। जैसे डेली मर्रा में पूजा करते हैं वैसे ही चौकी लगा के नवरात्रों में भी सुबह शाम दीपक जलाते हैं। लेकिन बहुत सारे लोग अखंड ज्योत जलाते हैं और उसकी पूरे नौ दिन तक सेवा करते हैं। जैसे हम एक बच्चे की देख रेख करते हैं या फिर बुजुर्ग की देख रेख करते हैं ना, कि सुबह शाम दिन रात नज़रें उन्हीं पर टिकी रहती हैं, वैसे ही हमारी अखंड ज्योत पर भी वैसे ही नौ दिन तक नज़रें टिकी रहती हैं कि हमारी अखंड ज्योत शांत ना हो जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, हम नौवें दिन या दसवें दिन अगर अखंड ज्योत शांत ना हो तो क्या चौकी ना हटाएं? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप चौकी हटा सकते हैं दसवें दिन अखंड ज्योत आपकी शांत ना हो तब भी। तो देखिए, हमने आ, मतलब कि संकल्प लिया होता है कि हम नौवें दिन आ, तक हमारी अखंड ज्योत जलेगी, दसवें दिन शांत हो जाए, आ, लेकिन नौवें दिन तक हमें नौ दिन तक अपनी अखंड ज्योत को जला के रखना है। तो फ्रेंड्स देखिए, अगर नौ दिन तक तो जलनी चाहिए अखंड ज्योत, कि आप नौवें दिन आपको क्या करना है कि आ, शाम के वक्त आप उतना ही घी भरें कि आपकी दसवें दिन शाम तक जो है अखंड ज्योत जलती रहे, उसके बाद अपना आप ही शांत हो जाए। अगर मान लीजिए फिर भी आपकी अखंड ज्योत शांत नहीं होती है, दसवें दिन जलती रहती है, उसमें घी है कम, धीरे धीरे जल रहा है, नहीं बुझ रही है वो, वही नहीं शांत हो रही है, तो आपको क्या करना है? दसवें दिन शाम को देखिए, नौवें दिन तो माता रानी को विदा नहीं करते। जब हमारे घर में कोई मेहमान आता है, हम जब नौवें दिन उनको विदा नहीं करते तो हम अपनी माता रानी को नौवें दिन कैसे विदा कर सकते हैं? बहुत सारे लोग नौवें दिन शाम को ही चौकी हटा देते हैं, लेकिन नहीं, बिल्कुल नहीं हटानी। या फिर सातवें दिन जो लोग सप्तमी पूजते हैं, जो लोग अष्टमी पूजते हैं, वो शाम को ही चौकी हटा देते हैं। दसवें दिन माता की चौकी हटानी चाहिए। देखिए, दसवें दिन हमको क्या करना है, सुबह या शाम को नहा धो के जैसे प्रॉपर तरीके से आप पूजा करते हैं माता रानी की, वैसे ही माता रानी की पूजा करनी है। आपकी अखंड ज्योत जल रही है, उसको क्या करना है, सबसे पहले दसवीं वाले दिन अखंड ज्योत को उठाना है, वैसे ही जैसे है। अखंड ज्योत को उठाने के बाद आपको किसी भी गमले में, आपके घर के घर में जो भी कोई गमला है, पेड़ है, खुला है, आप वहाँ पे जो है अखंड ज्योत को रख सकते हैं सही से संभाल के। जब तक वो जलती है उसे जलने दीजिए। आपको चौकी हटानी है दसवें दिन, चौकी के पास से आप अखंड ज्योत को हटा दीजिए अखंड ज्योत को, लेकिन शांत नहीं करना है आपको खुद से। आप अपने घर के मंदिर में भी रख सकते हैं। देखिए अखंड ज्योत को अगर आप मंदिर में नहीं रख रहे हैं तो आप किसी भी पौधे के पास अखंड ज्योत को जलने दीजिए, रखे रहने दीजिए जब तक वो जलती है। उसके बाद आप माता रानी की चौकी को उठा सकते हैं। जहाँ भी आपने माता रानी की जगह बनाई हुई है, स्थान दिया हुआ है अपने देवी देवताओं को, वहाँ पे जो है अपने माता रानी की मूर्ति वगैरह को सबको रख सकते हैं, अपनी चौकी वाली जगह को साफ़ कर सकते हैं और अखंड ज्योत को आपको वहीं वहाँ पे किसी भी गमले पे या फिर किसी भी पेड़ के नीचे आप रख सकते हैं। उसके बाद देखिए आपकी अखंड ज्योत शांत हो जाए, आपकी ग्यारहवें दिन होती है या शाम तक मतलब हो जाती है, इतना भी घी नहीं होता दीपक में कि ग्यारहवें दिन तक भी शांत ना हो। आपकी रात को शांत हो जाए या फिर ग्यारहवें दसवें दिन अगर मान लीजिए रात को शांत हो गई है तो अगले दिन आपको क्या करना है, अखंड ज्योत का जो दीपक है, अगर आपने मिट्टी का दीपक लिया है तो आपको गड्ढा खोद के किसी भी गड्ढे में मतलब दबा देना है मिट्टी में, और नहीं तो आप किसी भी मतलब आपके आसपास कोई नदी है, तालाब है, वहाँ पे आप जल प्रवाहित कर सकते हैं।
और अगर आपने पीतल के दीपक में अखंड ज्योत जलाई है तो दीपक को जैसे भी अखंड ज्योत शांत हो जब भी, तभी आपको दीपक को उठा के साफ करके आप उसी दीपक को दोबारा से अखंड ज्योत के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। किसी को दान वगैरह नहीं करें।
फ्रेंड्स देखिए, सबसे पहली बात तो माता रानी की अखंड ज्योत हमारे घर में जितनी लंबी जलती है उतना ही शुभ होता है। समझ लीजिए कि माता रानी की दृष्टि हमारे घर पे है, माता रानी की ज्योत जो है लंबे समय तक जल रही है, दसवें दिन से ज़्यादा तक जले तो माता रानी की दृष्टि है हमारे ऊपर। हमें खुद से जो है अखंड ज्योत कभी शांत नहीं करनी चाहिए। दसवें दिन तक तो जलती रहनी चाहिए अखंड ज्योत, नौवें दिन ना ही बुझे तो ज़्यादा अच्छा है। नौ दिन तक होता है कि आपने पूजा वगैरह कर ली, उसके बाद शांत हो गई, कोई बात नहीं, लेकिन देखिए आप नौवें दिन तो चौकी नहीं हटाएंगे ना, और हटाएंगे तो अगले दिन ही, तो आपको नौवें दिन फिर से दीपक जलाना होगा, अखंड ज्योत शांत हो जाएंगी तो, तो इसीलिए अखंड ज्योत जलती हैं तो उन्हें जलने दीजिए। दसवें दिन आप देखिए, अगर दसवें दिन शाम तक शांत नहीं होती तो आप उठा के जो है उनको रख दीजिए। आपको एक दिन पहले ध्यान रखना है इस चीज़ का कि घी कितना भरना है हमें, दसवें दिन तक ही जले बस, उसकी ज़्यादा ना जले। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो इतनी ही, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में ऐसी अच्छी सी एक और वीडियो के साथ। जब तक।